आईसीसी cricket world cup 2023 का 26वां ओडीआई मैच जो कि कल पाकिस्तान वर्सेस साउथ अफ्रीका खेला जाने वाला है। तो आज फाइनली क्या पाकिस्तान इस मैच को जीत पाएगा या फिर साउथ अफ्रीका फिर से इस मैच को ले जाने वाली है, ये सब कुछ एक एक करके बताने वाला हूं। कौन खिलाड़ी इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला है और कौन इस मैच में फ्लॉप होने वाला है, एक एक करके बताऊंगा। वीडियो को स्किप मत करना, नहीं तो सब कुछ मिस कर दोगे भाई। अगर फाइनली आपको Grand League करेक्ट करना है ना तो ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और आज के इस वीडियो में मैंने 8 फिक्स प्लेयर रखा हुआ है, उसके बाद 4 ट्रम्प कार्ड प्लेयर जो मेगा Grand League के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और सीबीसी का right contender, over bowler by bowlers, player battle, ये सब कुछ बताने वाला हूं एक ही वीडियो में, तो बने रहना भाई। और आज भी मैंने इस वीडियो में 2 गिववे रखा हुआ है, एक तो फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट का, दूसरा सुपर कमेंट का। और फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट में 3 विनर बनाने वाला हूं, सुपर कमेंट में भी 3 विनर बनाने वाला हूं, टोटल 6 विनर बनने वाले हैं। तो अगर आपको भी गिववे विनर बनना है तो फटाफट से कमेंट करना स्टार्ट कर दो और एक प्यारा सा कमेंट करना। बड़ा कमेंट करने की जरूरत नहीं है, छोटा ही करो लेकिन प्यारा करो ताकि मैं आपको गिववे विनर बना सकूं। तो जाओ फटाफट से कमेंट करना स्टार्ट कर दो। चलो आगे बढ़ने से पहले दबाकर एक लाइक करो, आप लोगों का प्यार और समर्थन मिलता है तो बहुत अच्छा लगता है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने लाइक टारगेट रखा हुआ है ओनली 2000, बस 2000, और आप लोग चाहेंगे तो 5000 भी हो सकता है। ये 2000 बहुत छोटा टारगेट है। तो भाइयों रिक्वेस्ट है आपसे, अपने दोस्तों में दबा के शेयर करो ताकि ये लाइक जल्दी ही पूरा हो जाए, ठीक है ना। तो चलो हम देख लेते हैं ये जो मैच खेला जाने वाला है M A Chidambaram stadium Chennai के अंदर 27 अक्टूबर दोपहर 2 बजे ये मैच कल खेला जाने वाला है। तो चलो हम आगे बढ़ते हैं। और यहां पर दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया हुआ ना तो ये बहुत ही जरूरी है, क्योंकि यहीं पर मैं फैंटेसी से रिलेटेड सारे लेटेस्ट अपडेट्स आपको प्रोवाइड करता हूं जो कि आपके लिए बहुत ही जरूरी है। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और फर्स्ट कमेंट में टॉप पे पिन किया हुआ है, जहां आप बड़े आसानी से Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। तो जाइए फटाफट से Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए। और पहली बार हमारे इस चैनल पे आए हैं, पहली बार इस वीडियो को आप देख रहे हैं, तो आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहां लाखों लोग हमारे प्रिडिक्शन वीडियोस के या फिर लाइफ टाइम वीडियोस के फायदा उठाते हैं। तो आप पीछे क्यों हो, फटाफट से सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे जरूर से सेट कर लेना, ताकि जब भी मैं कोई फ्रेश वीडियो लाऊं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे, ठीक है ना। तो बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लेना और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।
दो काम करना है भाई, एक तो Telegram Channel को ज्वाइन करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में। दूसरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लेना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे यहां पर हम बढ़ते हैं और सबसे पहले यहां पर हम देखने वाले हैं ODI stats at this venue. Particular इस वेन्यू पे पिछले मैचों का क्या रिकॉर्ड है, सबसे पहला स्टेप जो कि आपका जानना जरूरी है। दोस्तों ये जो मैं इंफॉर्मेशन आपको देता हूं ना, अलग-अलग तरीके से आपको मैं बताता हूं सब कुछ एक एक करके कि मेगा Grand League कैसे फाइंड आउट आप कर सकते हो। खिलाड़ियों का सारा स्टेट्स बताता हूं, सारा रिकॉर्ड्स बताता हूं, हेड टू हेड रिकॉर्ड्स बताता हूं, वेन्यू रिकॉर्ड बताता हूं। ये किस लिए बताता हूं? ताकि आप एक अच्छी यूनिक खुद से टीम क्रिएट कर सको, मतलब कि एक यूनिक टीम आप खुद से क्रिएट कर सको। ये करना आपका बहुत ही जरूरी है। कब तक दूसरों के पीछे भागोगे? बहुत सारे लोग कॉपी पेस्ट करते हैं भाई, टेलीग्राम से सीधा उठाया और कॉपी पेस्ट कर दिया, वो कभी भी अच्छी विनिंग नहीं कर सकते, हमेशा लॉस ही में रहेगा, क्योंकि वहां पे हजारों हजार लोग उस टीम को ना कॉपी पेस्ट करते हैं। इसलिए आप ये काम मत करना। टेलीग्राम पे भी जो टीम देता हूं ना, उसको कॉपी पेस्ट नहीं करना है, उसमें चेंज करना है अपनी तरफ से। या तो कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करो या दो, एक दो खिलाड़ी चेंज कर दो, ठीक है ना। जो मैं वीडियो में बताता हूं ना उसके अकॉर्डिंग, ठीक है ना। और वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर वीडियो को आपने एक एक करके समझ लिया ना तो खुद से एक अच्छी टीम बना सकते हो भाई, किसी की जरूरत ही नहीं है आपको। चलो सबसे पहले यहां पर हम देखेंगे इस ग्राउंड पे टोटल मैचेस जो अभी तक हुए हैं वो 26 मैचेस अभी तक यहां पर खेले गए हैं। अब देखो बैटिंग फर्स्ट करने वाले ने 15 मैचेस को विन किया, वहीं बैटिंग सेकंड करने वाले ने 11 मैचेस को विन किया। तो यहां पर उम्मीद है कि जो भी टीम टॉस जीतेगी वो फर्स्ट बैटिंग करना पसंद करेगी, देख सकते हो यहां पे। तो अब बात कर लें एवरेज स्कोर की, फर्स्ट इनिंग में बैटिंग का तो दो सौ उनचास का है, ठीक है ना। अब यहां पे स्कोरिंग पैटर्न पे आप एक नजर डालोगे ना भाई, तो यहां पे देखोगे 200 से नीचे 4 बार बना है, वहीं पे 200 और दो सौ उनचास के बीच में 8 बार बना है, और 250 और 299 के बीच में 11 बार बना है, और 300 से ऊपर यहां पर 3 बार बना है। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये पिच ना कल के मैच में बैलेंस होने वाला है, जहां पर बैट्समैन और बॉलर दोनों को इक्वल सपोर्ट मिलने वाला है। बहुत सारे फैंटेसी एक्सपर्ट आपसे ये कहेंगे कि ये पिच ना बैटिंग फ्रेंडली होने वाला है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये पिच बैलेंस हो सकता है, ज्यादा चांस है बैलेंस होने का, ये चीज आप देख लेना कल के मैच में, ठीक है। चलो अब एक नजर हम डाल लेते हैं वेदर रिपोर्ट पे, क्योंकि ये भी जानना हमारा जरूरी है। अब बात करें यहाँ पे चेन्नई का जो वेदर रिपोर्ट है, सबसे पहले हम जान लेते हैं 31.9 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे तापमान है। अब देखो ह्यूमिडिटी अड़सठ परसेंट यहाँ पे ह्यूमिडिटी है, नमी दो परसेंट बूंदाबूंदी के भी चांसेस हैं, लेकिन यहां पे मुझे लगता है पूरे ओवर का मैच आपको बड़े आसानी से देखने को मिल जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे यहां पर बढ़ते हैं और सबसे पहले रिसेंट मैचेस, चार रिसेंट मैचेस के बारे में हम आपसे यहां पे बात करने वाले हैं। इस वेन्यू पे जो पिछले चार मैचेस हुए हैं ना, उसके ऊपर नजर डालना जरूरी है, क्योंकि यहीं से आपका ये सारा समाधान निकलेगा कि कल के मैच में क्या हो सकता है। अगर ये चीज आपने ऑब्जर्व कर लिया ना तो यहां से बहुत ही अच्छी यूनिक टीम आप निकाल के ला सकते हो, ठीक है ना, कल के मैच के लिए। तो बारीकी से समझना, यहां पर मैं क्या बताने जा रहा हूं। देखो 23 अक्टूबर 2023 को पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में यहीं पे मैच हुआ था, ठीक है। पाकिस्तान ने दो सौ बिरासी रन बनाया था सात विकेट के नुकसान पे। वहीं पे अफगानिस्तान ने ताबड़तोड़ बैटिंग करके दो सौ छियासी रन दो विकेट के नुकसान पे बना करके इस मैच को जीत लिया था। पहली बार जीता भाई, सात मैच पहले हार चुकी थी अफगानिस्तान, उसके बाद आठवां मैच अफगानिस्तान ने यहां पे जीता। और चलो अफगानिस्तान के तो ये, अफगानिस्तान के लिए ये तो वर्ल्ड कप जीतने के बराबर था, इतनी खुशी जाहिर किया, ठीक है ना। अब बात कर ले फर्स्ट इनिंग में टोटल सात विकेट्स गिरे, वहीं पे सेकेंड इनिंग में यहां पर सिर्फ दो, टोटल नौ विकेट्स गिरे। अब यहां पे पेसर को पांच विकेट मिले और स्पिनर को चार विकेट, देखते रहना। अब देखो 18 अक्टूबर 2023 को न्यूजीलैंड और अफगानिस्तान के बीच में यहीं पे मैच हुआ था इसी वर्ल्ड कप में। न्यूजीलैंड ने दो सौ छियासी, अठासी रन बनाया था फर्स्ट बैटिंग करते हुए छह विकेट के नुकसान पे। वहीं पे अफगानिस्तान ने एक सौ उनतालीस रन पे अपना दस विकेट फेंक दिया। अब देखो यहां पर फर्स्ट इनिंग में टोटल छह विकेट्स गिरे, वहीं पे सेकेंड इनिंग में टोटल दस, यहां पे सोलह विकेट्स गिर गए। अब पेसर को दस विकेट मिले और स्पिनर को छह विकेट। अब देखो यहां पर तेरह अक्टूबर 2023 को यहां पर बांग्लादेश और न्यूजीलैंड के बीच में इसी वर्ल्ड कप में मैच हुआ था। अब बांग्लादेश ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए दो सौ उनचास रन का, दो सौ पैंतालीस रन का टारगेट दिया था नौ विकेट के नुकसान पे। वहीं पे न्यूजीलैंड ने 248 रन बना करके इस मैच को जीत लिया था। अब देखो फर्स्ट इनिंग में यहां पे टोटल नौ विकेट्स गिरे, वहीं पे सेकेंड इनिंग में सिर्फ दो विकेट, टोटल ग्यारह विकेट्स यहां पे गिरे थे। आठ विकेट पेसर को मिले और यहां पर तीन विकेट सिर्फ मिले किसको, स्पिनर को। अब देखो आठ अक्टूबर 2023 को इसी वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया का मैच हुआ था। ऑस्ट्रेलिया ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए एक सौ निन्यानवे रन का टारगेट दिया था दस विकेट के नुकसान पे। वहीं पे इंडिया ने दो सौ एक रन बना करके इजीली इस मैच को विन कर लिया था। फर्स्ट इनिंग में यहां पे दस विकेट्स गिरे थे और सेकेंड इनिंग में सिर्फ चार विकेट, मतलब कि टोटल चौदह विकेट्स यहां पे गिर गए थे। अब देखो आठ विकेट्स मिले पेसर को और छह विकेट स्पिनर को। तो यहां पर आपको एक चीज देखने को मिल रहा होगा कि यहां पर पेसर का पलड़ा भारी है स्पिनर के ऊपर। तो आपको आ, किस पेसर को लेना है, किस स्पिनर को रखना है, ये सब कुछ एक एक करके बताऊंगा। और यहां पर मैं बॉलर्स का जो है ना कैलकुलेशन भी बताने वाला हूं आगे, तो बने रहना, वीडियो को छोड़ के मत जाना। दोस्तों अगर आप मुझसे बातें करना चाहते हो तो आपको हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो कर लेना है, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और Facebook Page को भी फॉलो कर लेना क्योंकि वहां पर भी मैं अपडेट रहता हूं। और WhatsApp Channel को भी ज्वाइन कर लेना, इन सब का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाओ फटाफट से कर लो। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे हम जानने वाले हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड्स, जो कि जानना हमारा जरूरी है।
जब ये दोनों टीम आमने सामने होती है तो इनका क्या रिकॉर्ड है, फाइनली ये हमको जानना जरूरी है। अब देखो पिछले 10 मैचों की यहां पे हम बात करेंगे, जब पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका आमने सामने हुई तो देखो यहां पे पाकिस्तान ने 6 मैचेस को विन किया और सिर्फ 4 मैचेस को लॉस किया। वहीं पे साउथ अफ्रीका ने 4 मैचेस को विन किया और यहां पे 6 मैचेस को लॉस किया। तो पिछले रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग आप देखेंगे तो साउथ अफ्रीका का पलड़ा यहां पे भारी नहीं है, पाकिस्तान का पलड़ा भारी है। लेकिन अभी पाकिस्तान भाई डगमगाया हुआ है, फॉर्म में नहीं है, साउथ अफ्रीका अच्छे फॉर्म में है। तो यहां पर देखो, मैं ये नहीं कहता है कि एक तरफा मैच होगा, मैं ये नहीं कहता कि एक तरफा मैच होगा, लेकिन टक्कर तो होना है। लेकिन मुझे उम्मीद है कि इस मैच को, ये मेरा स्ट्रांग फीलिंग कहता है, क्योंकि पाकिस्तान लगातार मैच को हार रही है, ठीक है ना, इसलिए मुझे लगता है कि इस मैच में पाकिस्तान कुछ अलग कर सकता है, ठीक है ना, और इस मैच को जीत भी सकती है पाकिस्तान की टीम, ये मुझे लगता है। बाकी मैच है भाई, संभावनाओं का खेल है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। और सामने स्ट्रांग टीम है, अभी साउथ अफ्रीका बहुत ही स्ट्रांग है, ये चीज मानना पड़ेगा, ठीक है ना। तो हम दो तरह से टीम बनाएंगे, एक तो पाकिस्तान के फेवर में बनाएंगे और दूसरा हम साउथ अफ्रीका के फेवर में बनाएंगे, ठीक है ना, और एक बैलेंस टीम बनाएंगे। तीन तरह का टीम हम बनाने वाले हैं ताकि Grand League को आसानी से हम विन कर पाए। वो कैसे करेंगे वो सब कुछ आगे आपको मैं बताऊंगा। दोस्तों यहां पर बात कर लें bowling stats of last 4 matches, यहां पे कैलकुलेशन बताने वाले हैं आपको पिछले 4 मैचों का बॉलिंग अटैक का। देखो पेसर को पिछले 4 मैचों में 31 विकेट्स मिले, फर्स्ट इनिंग में 18 और सेकेंड इनिंग में 13। फर्स्ट इनिंग के लिए पेसर ज्यादा बढ़िया रहेगा, लेकिन सेकेंड इनिंग में भी, सेकेंड इनिंग में भी पेसर अच्छे खासे विकेट्स लेके जाते हैं। तो दोनों इनिंग्स के लिए पेसर को आपको रखना है, ज्यादा पेसर को रखना है। और देखो यहां पर 4 मैचों में स्पिनर को टोटल 19 विकेट्स मिले, फर्स्ट इनिंग में 14 और सेकेंड इनिंग में 5। फर्स्ट इनिंग के लिए यहां पर स्पिनर अच्छे खासे विकेट्स लेकर जा सकते हैं, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। तो बहुत ही संभल करके यहां पर आपको ना बॉलिंग सेक्शन से आपको बॉलर्स को उठाना है। चलो आगे बढ़ते हैं और सब कुछ एक एक करके बताऊंगा। दोस्तों उससे पहले World Cup 2023 में अगर आपको Grand League फाइंड आउट करना है तो बहुत ही यूनिक वीडियो आपके लिए लेकर आया हूं। बहुत ही मेहनत के साथ ये वीडियो मैंने बनाया हुआ है और एक एक पॉइंट पे बात किया हुआ है। बस 3 टिप्स आपको दिए हुआ है और 3 टिप्स ऐसा है ना भाई, रामबाण है। अगर आपने इस वीडियो को दिल से देख लिया और सारे इंस्ट्रक्शन को फॉलो कर लिया और अपनी टीम में अप्लाई कर लिया तो आपको Grand League जीतने से इस वर्ल्ड कप में कोई नहीं रोक सकता।
ये वीडियो है, देख जरूर लेना। इस वीडियो के खत्म होते ही इस वीडियो को देख लेना, इसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और एंड स्क्रीन पे भी आपको दिख जाएगा, ठीक है ना। वहीं पे अगर सीबीसी की प्रॉब्लम आपको आती है तो ये वीडियो देख लेना, इसी वर्ल्ड कप के लिए मैंने बनाया हुआ है। ये भी वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और एंड स्क्रीन पर लास्ट में आपको मिल जाएगा, तो जरूर से देख लेना। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे हम यहां पर बढ़ते हैं और यहां पर पाकिस्तान का प्रोबेबल 11 यहां पे हम देख लेते हैं कि क्या हो सकता है। अब्दुल्ला शफीक, उसके बाद इमामुल हक, यहां पे दोनों ओपनिंग करता हुआ आपको दिखेगा। बाबर आजम वन डाउन पे, उसके बाद मोहम्मद रिजवान चौथे नंबर पे, सऊद शकील, उसके बाद इफ्तिखार अहमद, शादाब खान, उसामा मीर, उसके बाद शाहीन अफरीदी, हसन अली और एच रऊफ। तो कुछ ऐसा प्लेइंग 11 पाकिस्तान का रह सकता है। अब हम बात कर लेते हैं साउथ अफ्रीका के प्लेइंग 11 की, क्या हो सकता है। तो यहां पे देख सकते हो क्विंटन डिकॉक और टेम्बा बमुआ, जैसा कि आप देख रहे हैं ओपनिंग करने आता है ये दोनों, तो कल भी आपको ये दोनों ओपनिंग करता हुआ दिखेगा। आर वन डटसन वन डाउन पे, एडन मार्करम, उसके बाद Heinrich Klaasen, David Miller, Marco Jansen, Keshav Maharaj, उसके बाद कगिसो रवाडा और उसके बाद जी कॉटजी और एल विलियम्स। तो कुछ ऐसा प्लेइंग 11 साउथ अफ्रीका का रह सकता है। अगर इन दोनों टीमों में कुछ भी बदलाव हुआ ना तो वो मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूंगा, तो Telegram Channel को पक्का से ज्वाइन कर लेना भाई, मिस मत करना। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। और बहुत सारे लोग उछल कूद करते हैं ना भाई, ऐसे लोग मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है और हमेशा लॉस में ही रहोगे, उछल कूद करोगे टेलीग्राम से। होता क्या है, एक भी मैच अगर खराब जाता है ना तो क्या करता है भाई, फट से लेफ्ट हो आता है, मतलब टेलीग्राम से बाहर हो आता है। ऐसा करने वाला कभी भी कामयाब नहीं होता है। आपको मैं ये नहीं कहता कि मेरे ही पास रहो, मेरे ही Telegram Channel को ज्वाइन करो या मुझे ही फॉलो करो, ऐसा नहीं। आप किसी को भी फॉलो करो, वहां पे टिक के रहो भाई। जहां से आप हारते हो ना वहीं से आप जीतोगे, ये फाइनल मैं बता रहा हूं। तो उछल कूद मत करना, उछल कूद करने वालों की आदत सही नहीं होती है, वो हमेशा लॉस में रहता है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे यहां पे बढ़ते हैं और यहां पर विकेट की सेशन में हम देख लेते हैं कि यहां पर पाकिस्तान की तरफ से मोहम्मद रिजवान आपको खेलता हुआ दिखेगा, ठीक है ना। अब बात कर ले मोहम्मद रिजवान के परफॉर्मेंस की, तो देख सकते हो पिछले मैच में 8 ही रन पे आउट हो गया था, उससे पहले 46, 49, 131, लगातार अच्छा कर रहा है भाई। अभी तो मुझे लगता है कि पाकिस्तान के प्लेइंग 11 में सबसे अच्छा खिलाड़ी है, जिसपे आप आंख बंद करके भरोसा कर सकते हो। अभी बिल्कुल रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है, बहुत गजब फॉर्म में है। उसके बाद यहां पे हेड टू हेड की बात करें तो अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन अभी फॉर्म में है, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। वेन्यू पे भी अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, एक मैच खेला हुआ है, ठीक है, लेकिन आप लेके जा सकते हो, ठीक है। और ज्यादा टीम बनाते हो, ज्यादा रिस्क टेकर हो तो आप एक दो टीम पे छोड़ देना, क्या फर्क पड़ता है भाई।
Grand League जीतना है ना भाई, तो रिस्क तो लेना पड़ेगा, लेकिन आप ज्यादातर टीम, टीमों में लेके जाना। साउथ अफ्रीका की तरफ से बात करें, क्विंटन डिकॉक और हेनरिच क्लासन, ये दोनों बहुत ही गजब खिलाड़ी है भाई। मैंने हेनरिच क्लासन के बारे में पिछले वीडियो में बताया था, बहुत गजब खेल गया भाई। क्विंटन डिकॉक के बारे में बताया था। अब देखो यहां पर क्विंटन डिकॉक पिछले मैच में गजब पारी खेला, 174 रन बना दिया भाई। <laughs> अब देखो यहां पर 37 का एवरेज है बैटिंग से हेड टू हेड में, उसके बाद यहां पे वेन्यू पे 43 का एवरेज है, तो इस मैच में भी क्विंटन डिकॉक इंपॉर्टेंट रहेगा। लेकिन यहां भी आपको बड़ा प्लेयर को क्या करना है ना भाई, बड़ा प्लेयर को रोटेट करना है। कभी भी Grand League में क्या है, Grand League एक संभावना का खेल है भाई। बड़े प्लेयर को ज्यादातर क्विंटन डिकॉक को ज्यादा, लगभग मुझे लगता है कि 90-95% लोग लोग लेके जाएंगे, 98% तक, ठीक है ना। अगर कल के मैच में मान लेते हैं नहीं चला, अगर एक दो टीम पे आपने उसको ड्रॉप कर दिया नहीं चला, तो आप कितने अच्छे रैंक पे जाओगे। तो यही इसी का नाम है Grand League, ठीक है ना। रिस्क लेना पड़ता है भाई, तो आप ज्यादा टीमों पे रिस्क मत लेना, एक दो टीम पे आप ज्यादा टीम बनाते हो तो रिस्क लेना, ठीक है। हेनरिच क्लासन लगातार अच्छा कर रहा है भाई, एवरेज पारी खेल के दे रहा है, लेकिन एक चीज आपको देखना पड़ेगा, हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, सिर्फ 4 का एवरेज है, 5 मैच खेला हुआ, 16 रन बनाया हुआ है, वेन्यू पे अभी तक खेला हुआ नहीं है। तो हेड टू हेड में जैसे, जैसे आप एक चीज कर सकते हो, एक टीम पे दोनों को लेके जाना, ठीक है, दूसरी टीम पे क्विंटन डिकॉक को सिर्फ लेना और हेनरिच क्लासन को ड्रॉप करना, तीसरी टीम पे हेनरिच क्लासन को लेना और क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप कर देना, ऐसे भी कर सकते हो। ये तीन टीम का लॉजिक बताया हूं, बाकी आप ज्यादा टीम बनाते हो तो उसके अकॉर्डिंग आप कर सकते हो, ठीक है ना। चलो ये चीज आपने समझ लिया, अब आगे बढ़ते हैं। आगे यहां पर हम बैटिंग सेक्शन की बात कर लें तो देखो यहां पर बैटिंग सेक्शन में पाकिस्तान की तरफ से अब्दुल्ला शफीक, इमामुल हक, बाबर आजम और सऊद शकील, ये चार खिलाड़ी यहां पे बैटिंग सेक्शन में आपको खेलते हुए दिखेंगे। अब बात कर लें इन चारों में लेके किसको जाना है, कौन इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो अब्दुल्ला शफीक की बात करें, बहुत गजब खेल रहा है भाई, वेन्यू पे अंठावन का एवरेज है, एक मैच खेला हुआ अंठावन रन बनाया हुआ है, हेड टू हेड में अभी तक नहीं खेला हुआ है साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट, तो इंपॉर्टेंट रह सकता है इस मैच में, जरूर से अपनी टीम में कंसीडर करना। इमामुल हक की बात करें, पिछले मैच में 17 रन पे आउट हो गया था, अब हेड टू हेड में बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, 49 का एवरेज है, 9 मैच खेला हुआ, चार सौ सैंतालीस रन बनाया हुआ है, वेन्यू पे एक मैच खेला हुआ, 17 रन बनाया हुआ है, जो यहां पे आप देख रहे हो, ठीक है ना। तो इमामुल हक भी आप, मुझे लगता है कि इन दोनों में से आपको आ, ज्यादा टीमों पे, किसी टीम पे अब्दुल्ला शफीक को लेना है और इमामुल हक को ड्रॉप करना है, किसी टीम पे अब्दुल्ला शफीक को ड्रॉप करना है, इमामुल हक को लेके जाना है, ऐसे ज्यादा टीमों पे करना है और एक टीम पे आप दोनों को ट्राई करना, दोनों को लेके जाना। बाबर आजम की बात करें, पिछले मैच में यार गजब खेला था, 74 रन बनाया था, लेकिन नूर अहमद ने विकेट ले लिया। अब देखो हेड टू हेड में 65 का एवरेज है, बहुत गजब रिकॉर्ड है, 10 मैच खेला हुआ है, 523 रन बनाया हुआ है, 65 का एवरेज है। और वेन्यू पे भी गजब है, चौ-, 74 का एवरेज है, एक मैच खेला हुआ, 74 रन बनाया हुआ है, यहाँ, यहाँ पे देख सकते हो। तो इंपॉर्टेंट रहेगा लेके जाना। बाबर आजम चूंकि कैप्टन है और काफी प्रेशर है, तो कहीं ना कहीं या इस मैच में अच्छा करके आपको दे सकता है। जैसा कि आप जानते हैं, आ, कोई भी टीम अच्छा परफॉर्मेंस तभी करती है जब उसका कैप्टन अच्छा परफॉर्मेंस करता है। ये चीज़ तो पक्का मान के चलना। जैसा इंडिया का देख रहे हो, रोहित शर्मा फॉर्म में है तो पूरी टीम ही फॉर्म में है, ठीक है ना। तो यहाँ पे अच्छा करने की कोशिश करेगा, लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूँ, जैसा कि मैं बार बार कह रहा हूँ, Grand League संभावनाओं का खेल है। यहाँ पे आपको बड़े प्लेयर को ड्रॉप भी करना होता है, तो अपने हिसाब से जितना टीम बनाओगे उसके अकॉर्डिंग आप चाहो तो एक दो टीम पे ड्रॉप भी कर सकते हो। सऊद शकील की बात करें, एवरेज पारी खेल के देगा, इंपॉर्टेंट रहेगा, लेके जाना, ठीक है ना। अब देखो साउथ अफ्रीका की तरफ से बात करें, टेम्बा बमुआ, आर्वन डर्सन और डेविड मिलर, ये तीन खिलाड़ी खेलते हुए आपको दिखेंगे। अब टेम्बा बमुआ की बात करें, जैसा कि मैं बार बार आपको बताता हूं, ये एक ऐसा खिलाड़ी है ना भाई, अगर 25 से 30 बॉल भी खेल लिया तो आपको अच्छे खासे रन बनाकर दे सकता है, ड्रीम टीम का हिस्सा बन सकता है। क्योंकि अपॉर्चुनिटी है खेलने की, टॉप ऑर्डर में खेलता है तो आप कंसीडर कर सकते हो, ज्यादा टीमों पे नहीं, बस एक दो टीम पे ट्राई करना, ठीक है ना। और देखो अगर ट्राई करना ना भाई तो एक टीम पे जरूर से कैप्टन बनाना, अगर किसी दिन चल गया तो एक तरफा विन कर जाओगे, कम लोग लेके जाएंगे, जरूर से कंसिडर करना। यहां पे देख सकते हो सैंतीस का एवरेज है हेड टू हेड में, ठीक है। आर्वन डर्सन की बात करें, आर्वन डर्सन ओडीआई फॉर्मेट का एक बहुत अच्छा खिलाड़ी है, लेकिन पिछले मैच में एक ही रन पे आउट हो गया था। बाकी अच्छा खिलाड़ी है, अच्छा कर सकता है। हेड टू हेड में आठ मैच में 460 रन बनाया हुआ है, 115 का एवरेज है भाई, 115 का। इस मैच में बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रह सकता है, क्योंकि पाकिस्तान के अगेंस्ट जो है ना पर मैच में 115 रन बना रहा है <laughs> तो आप जान ही सकते हो कितना इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके बाद डेविड मिलर की बात करें, पिछले मैच में 34 रन बनाया था, 29 का एवरेज है। Grand League में आप ट्राई कर लेना, अदरवाइज आप छोड़ के चल सकते हो। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे यहां पर ऑलराउंडर सेक्शन में, ऑलराउंडर सेक्शन में हम देख लेते हैं कि कौन कौन खिलाड़ी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो पाकिस्तान की तरफ से इफ्तिखार अहमद, शादाब खान, ये दो खिलाड़ी आपको खेलते हुए दिखेंगे। अब बात कर लें शादाब इफ्तिखार अहमद की, तो पिछले मैच में 40 रन बनाया, विकेट नहीं मिले। अब देखो यहां पे हेड टू हेड में अभी तक खेला हुआ नहीं है, रिकॉर्ड नहीं है। वेन्यू पे 40 का एवरेज है, जो यहां पे 40 रन बनाया ना इसी वेन्यू पे बनाया था, ठीक है ना। तो इफ्तिखार अहमद को आप Grand League में ट्राई करना, इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि आप बैटिंग से भी आपको पॉइंट दे सकता है, उसके बाद मतलब कि बॉलिंग से भी दे सकता है, तो कहीं ना कहीं से आपको पॉइंट ये दे सकता है, ठीक है ना। वैसे आप स्मॉल लीग में भी चाहो तो ट्राई कर सकते हो, लेकिन ज्यादा Grand League के लिए आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है ना। शादाब खान की बात करें, पिछले मैच में शादाब खान 40 रन बनाया। अब देखो यहां पर 9 मैच खेला हुआ, 102 रन बनाया, 25 का एवरेज है बैटिंग से, और 9 मैच में 8 विकेट है, ठीक है ना। वेन्यू पे एक मैच खेला हुआ, 40 रन बनाया हुआ है। अब देखो इस मैच के लिए मुझे लगता है कि शादाब खान इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि पिछले मैच में काफी सुनने को मिला भाई शादाब खान को, क्योंकि पहले जो बॉल में टर्न होता था ना भाई शादाब खान के बॉल में, वो चीज नहीं देखने को मिल रही है ना, वो मजबूती देखने को ही नहीं मिल रही है बिल्कुल। तो हो सकता है कि इस मैच में कुछ अलग करे, इस मैच में कुछ अलग करे, तो इसलिए शादाब खान इंपॉर्टेंट इस मैच में हो सकता है। साउथ अफ्रीका की तरफ से बात करें, एडन मार्करम गजब खेला भाई, 60 रन बनाया पिछले मैच में, उसके बाद हेड टू हेड में यहाँ 20 का ही एवरेज है बैटिंग से और 4 मैच में 3 विकेट लेके गया हुआ है, तो एवरेज खेल के दे सकता है। बाकी आप क्या करना, कुछ टीमों पे लेके जाना, कुछ टीमों पे 4 टीम बना तो 2 पे लेके जाना, 2 पे ड्रॉप कर देना, ठीक है ना, ऐसा कर सकते हो। मार्को जेनसन को लेके जाना भाई, ये इंपॉर्टेंट रह सकता है। अभी तक हेड टू हेड में रिकॉर्ड नहीं है, उसके बाद वेन्यू पे भी नहीं खेला हुआ है। मुझे लगता है कि मार्को जेनसन इस मैच में आपको लेके जाना चाहिए, क्योंकि ये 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 खिलाड़ी है ना लगातार अच्छा कर रहा है और इस मैच में भी मुझे लगता है क्योंकि विकेट टेकिंग बॉलर है, कहीं ना कहीं आपको विकेट लेके दे ही सकता है। बैटिंग से अगर पॉइंट नहीं दिया तो विकेट लेके पॉइंट दे सकता है। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे यहां पर बॉलिंग सेक्शन नहीं है, ये सेक्शन ना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बॉलिंग सेक्शन में सावधानी से आपको खिलाड़ी का सिलेक्शन करना है, बड़े सावधानी से देखना, ठीक है। चलो यहां पर हम बात कर लें तो पाकिस्तान की तरफ से ओसामा मीर, शाहीन अफरीदी और हसन अली, हारिस रऊफ, ये 4 खिलाड़ी आपको खेलते हुए दिख जाएंगे। अब बात कर लें ओसामा मीर की, तो पिछले मैच में विकेट नहीं मिला, उससे पहले दो, लगातार दो दो एक एक विकेट लिए हुआ है, उससे पहले भी 0 0 0 है, ठीक है ना। हेड टू हेड में रिकॉर्ड नहीं है और यहाँ पर एक मैच में 0 विकेट है, मतलब यहाँ भी वेन्यू पे विकेट नहीं मिला हुआ है। तो कुछ टीमों पे ट्राई करना, बाकी छोड़ के चल सकते हो। शाहीन अफरीदी की बात करें तो हर हाल में लेके जाना है, हर टीम पे लेके जाना। 8 मैच में 13 विकेट है, देखना, ठीक है, एक मैच में 1 विकेट है वेन्यू पे, तो इंपॉर्टेंट रहेगा लेके जाना शाहीन अफरीदी को। हसन अली की बात करें, पिछले मैच में 1 विकेट लिया, यहाँ पर हेड टू हेड में 5 में 6 विकेट है और वेन्यू पे 1 में 1 विकेट है, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। हारिस रऊफ की बात करें, पिछले मैच में विकेट ही नहीं मिला, हालांकि मुझे लगा पिछले वीडियो मैंने बताया भी था, अब मैंने ये बताया था कि डिफरेंशियल वाइज लेके जाना, कुछ टीमों पे हारिस रऊफ को ड्रॉप करना और एच अली को लेना, ठीक है ना, ये मैंने बताया था। लेकिन मुझे लगा था कि हो सकता है कि 1-2 विकेट लेके दे सकता है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। चलो मैच है। चलो हारिस रऊफ की बात करें, यहाँ पे 3 मैच में 7 विकेट है भाई, इंपॉर्टेंट रहेगा हारिस रऊफ लेके जाना। यहाँ से आप 3, जैसे कुछ टीमों पे आप 3 खिलाड़ी को लेके जाना, 3 बॉलर को, शाहीन अफरीदी को लेना, हसन अली को लेना, हारिस रऊफ को लेना, लेकिन ज्यादातर टीमों पे आपको 2 ही बॉलर बॉलर को लेना है, या तो एच अली को लो शाहीन अफरीदी के साथ, या शाहीन अफरीदी के साथ एच रऊफ को लो, और किसी टीम पे ओसामा मीर को भी ट्राई कर सकते हो Grand League के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चलो अब बात करें साउथ अफ्रीका की तरफ से, यहां पर केशव महाराज, उसके बाद कगिसो रवाडा और जी कौरजी और एल विलियम्स, ठीक है ना, ये 4 खिलाड़ी खेलते हुए देखेंगे। अब देखो इसमें केशव महाराज की बात करें, लगातार अच्छा कर रहा है भाई, एक मैच में 3 विकेट है हेड टू हेड में, तो इंपॉर्टेंट रहेगा, लेके जा सकते हो। रवाडा की बात करें भाई, ये तो इसको लेके जाना ही है, 9 मैच में 7, हालांकि हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, 9 मैच में 7 विकेट है, ठीक है ना, लेकिन फिर भी कुछ टीमों पे ट्राई करना, हाँ सारी टीमों पे मत लेके जाना, हाँ एक मतलब एक दो टीम पे छोड़ देना, ठीक है। जी कौरजी की बात करें, लगातार भाई देखो दो दो बार तीन तीन विकेट लिया हुआ है, उससे पहले भी 3 विकेट लिया हुआ है, अच्छा है, तो मतलब विकेट टेकिंग बॉलर है, लेके जाना, ठीक है ना। एल विलियम्स की बात करें, पिछले मैच में 2 विकेट लेके गया, यहाँ पे रिकॉर्ड नहीं है, वहाँ पे भी रिकॉर्ड नहीं है, तो इसको भी आप जीएल में ट्राई करना, ठीक है ना। तो ये चीज़ मैंने आपको बॉलिंग सेशन का बता दिया सारा लेखा जोखा, इसके अकॉर्डिंग आप अपनी टीम को यूनिक बना सकते हो और कॉम्बिनेशन दे सकते हो, ठीक है ना। अब चलते हैं हम आगे प्लेयर बैटल देख लेते हैं। तो देखो यहां पर मैचअप की बात करें तो यहां पे सारे खिलाड़ियों का मैचअप यहां पे दिया हुआ है, प्लेयर बैटल दिया हुआ है, आप देख लेना, इसका स्क्रीनशॉट ले लो सबसे पहले। यहां पर दोस्तों फाइनली आपको यह पता चलेगा कि कौन ऐसा बॉलर है जो किस बैट्समैन को डोमिनेट करता है और कौन ऐसा बैट्समैन है जो किस बॉलर के आगे स्ट्रगल करता है। अब इसके अकॉर्डिंग आप बड़े इजीली अपनी टीम में बॉलर्स को कंसीडर कर पाओगे और बैट्समैन को अपनी टीम से बाहर कर पाओगे, क्योंकि यहां पर आपको यह सब कुछ पता चल जाता है। दोस्तों रिक्वेस्ट आपसे, join our Telegram channel, link in description and first comment, ये जरूर से कर लेना क्योंकि ये बहुत जरूरी है। अब चलो यहां पर हम ओवर बॉलर बाय बॉलर्स देख लेते हैं कि कौन ऐसा बॉलर है जो स्टार्टिंग ओवर करता है, डेथ ओवर कौन करता है, ये सब जानना हमारा जरूरी है। देखो पाकिस्तान की तरफ से स्टार्टिंग ओवर करने शाहीन अफरीदी, उसके बाद हसन अली, ये दोनों करता हुआ आपको दिखेगा। पावर प्ले में शाहीन अफरीदी और हारिस रऊफ, ठीक है, डेथ ओवर हारिस रऊफ, उसके बाद हसन अली और शाहीन अफरीदी। अब बात कर लें साउथ अफ्रीका की तरफ से, तो मार्को जेनसन और एल विलियम्स, लिजार्ड विलियम्स, ये दोनों ओपनिंग करता हुआ दिखेगा। पावर प्ले में मार्को जेनसन, उसके बाद जी कौर डेथ ओवर करता हुआ दिखेगा रवाडा, जी कौरजी, उसके बाद विलियम्स और जेनसन, ये चार खिलाड़ी डेथ ओवर करते हुए दिख जाएंगे। अब इसके अकॉर्डिंग आप अपनी टीम को यूनिक बना सकते हो, बॉलर को कंसीडर करके इजीली कंसीडर कर पाओगे, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहां पर मैं आपको बताने वाला हूं आठ फिक्स प्लेयर और चार टर्म कार्ड प्लेयर, ये बहुत जरूरी है, बारीकी से समझना बहुत जरूरी है। चलो हम प्लेइंग इलेवन में चलते हैं और यहां पे फाइनली मैं आपको बता देता हूं, यहां पे देखो, यहां पे चार चार मैं खिलाड़ी लेने वाला हूं, पाकिस्तान की तरफ से चार, उसके बाद साउथ अफ्रीका की तरफ से चार, आठ प्लेयर फिक्स लेने वाला हूं। अब वो कौन से प्लेयर हैं फाइनली यहां पे आप देखने वाले हैं। देखो एक मेरा फिक्स रहेगा बाबर आजम, मुझे लगता है कप्तानी का फर्ज निभाएगा इसमें। उसके बाद मोहम्मद रिजवान, ये भी फिक्स रहेगा, ठीक है ना, ये दो हो गए। अब यहां पे शाहीन अफरीदी मेरा फिक्स रहेगा, ये तीन हो गए, हारिस रऊफ फिक्स रहेगा, चार हो गए, ये चार खिलाड़ी मेरा फिक्स रहेगा। बाकी आप इसमें ये ये स्मॉल लीग के लिए मैं आपको बता रहा हूं, स्मॉल लीग में इन लोगों को छोड़ना नहीं है। बाकी इस पे रिस्क भी आप ले सकते हो Grand League में, क्योंकि मैंने आपको बताया Grand League को जीतने के लिए ना लॉजिक लगाना पड़ता है, बड़े प्लेयर को ड्रॉप करना होता है, रिस्क लेना होता है, रिस्क लोगे तभी इश्क बनेगा, ठीक है ना। चलो ये चार मैंने बता दिया। अब साउथ अफ्रीका की तरफ से बात करें तो साउथ अफ्रीका की तरफ से फाइनली यहां पर मैं आपको चार खिलाड़ी बताने वाला हूं जो फिक्स लेकर मैं जाने वाला हूं। एक तो पहला क्विंटन डिकॉक, मुझे लगता है कि इस मैच में भी अच्छी पारी खेल सकता है, ठीक है ना। आर्वन डरसन इस मैच में बड़ा करने वाला है, ये दो हो गया। उसके बाद देखो यहां पे मार्को जेनसन को मैं फिक्स करूंगा, ये हो गया। अब देखो यहां पर जी कौरजी को मैं फिक्स करूंगा, ठीक है, ये चार हो गए, ये चार प्लेयर टोटल मैंने आठ आपको बता दिया। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहां पर हम ट्रम्प कार्ड प्लेयर कौन हो सकता है। ट्रम्प प्लेयर जानना बहुत जरूरी है। देखो आप Grand League की टीम कैसी भी बना लो, अगर दो तीन ट्रम्प प्लेयर नहीं है ना, की प्लेयर नहीं है ना, तो आपकी टीम बेकार हो जाएगी, ये चीज ध्यान में रखना। तो ट्रम्प प्लेयर को ढूंढना बहुत ही जरूरी है भाई। देखो यहां पर आपके लिए एल विलियम्स ट्रम्प प्लेयर बन सकता है, ठीक है ना, ये पहला हो गया। उसके बाद एक ट्रम्प प्लेयर आपके लिए यहां पे कौन बन सकता है, टेम्बा बमुआ, ध्यान में रखना। ये दो हो गए, दो मैं पाकिस्तान की तरफ से बता देता हूं, पाकिस्तान की तरफ से कौन हो सकता है वो फाइनली मैं बताने वाला हूं। देखो बारीकी से समझना, यहां पर इस मैच में ट्रम्प प्लेयर कौन हो सकता है, तो देखो यहां पर ट्रम्प प्लेयर हो सकता है शादाब खान, ट्रम्प प्लेयर इस मैच में मुझे लगता है कि कुछ अच्छा कर सकता है। उसके बाद यहां पे ओसामा मीर, ये दो खिलाड़ी ट्रम्प हो सकता है। मैंने चार ट्रम्प प्लेयर आपको बता दिया, इसके अकॉर्डिंग आप अपनी टीम कंसीडर, अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हो। चलो अब हम सीधा टीम रिव्यू पे चलते हैं और वहां पे फाइनली टीम रिव्यू करते हैं। उसके बाद सीबीसी का कंटेनर मैं आपको बताने वाला हूं और कुछ टिप्स भी दे देता हूं यार, भाई की बात है, दे देता हूं, ठीक है ना। लेकिन लाइक अगर अभी तक आपने नहीं किया ना तो करना जरूरी है भाई, कर दो भाई, अपने दोस्तों में भी शेयर कर दो, अपने भाई का ख्याल रखो यार, ठीक है। चलो यहां पर बात कर ले आ, तो सेफ टीम, सेफ टीम में मैंने किस किस को लिया हुआ है ये जानना आपका जरूरी है। देखो क्विंटन डिकॉक को मैंने यहाँ पे वाइस कैप्टन बनाया हुआ है विकेट कीपर सेक्शन में, एच क्लासन को लिया हुआ है और मोहम्मद रिजवान को लिया हुआ है, यहां पर मैंने तीन को लिया हुआ है, ठीक है ना। अब देखो बैटिंग सेक्शन में बाबर आजम को मैंने कंसीडर किया हुआ है, आर वन डरसन को लिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में ए मार्करम को कंसीडर किया हुआ है, एम जेनसन को मैंने कैप्टन बनाया हुआ है। मैंने यहाँ पे फिर भरोसा किया है एम जेनसन पे, शादाब खान को लिया हुआ है। अब देखो बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पे मैंने रवाडा को लिया हुआ है, शाहीन अफरीदी को लिया हुआ है और जी कौरजी को लिया हुआ है। अब देखो ए मार्करम की जगह यहाँ पर हारिस रऊफ को ला सकते हो आप, ठीक है ना, या फिर एच अली को, ठीक है। अब चलो यहाँ पे रिस्की टीम में मैंने क्विंटन डिकॉक को विकेट कीपर सेक्शन में लिया हुआ है और एम रिजवान को लिया हुआ है। यहाँ पर आप एच क्लासन को भी ले सकते हो, ठीक है ना, एच क्लासन को ट्राई कर सकते हो क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप करके। बाबर आजम को मैंने यहाँ पर लिया हुआ है, यहाँ पे आप अब्दुल्ला शफीक को ले सकते हो, ठीक है ना, अब्दुल्ला शफीक को या फिर इमामुल हक को, ठीक है। आर वन डरसन को मैंने यहाँ पे कंसिडर किया हुआ है। अब देखो यहाँ पे आप अगर ज्यादा टीम बनाते हो तो टेम्बा बमुआ को भी ट्राई करना, जैसा कि मैंने आपको बताया है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में ए मार्करम को लिया हुआ है, एम जेनसन को कैप्टन बना हुआ है, शादाब खान को लिया हुआ है, इफ्तिखार अहमद को लिया हुआ है। अब देखो यहाँ पर क्या आपको करना है, पहले बॉलिंग सेशन समझ लेते हैं। रवाडा को लिया हुआ है, शाहीन अफरीदी को वाइस कैप्टन बना हुआ है, जी कोटजी को लिया हुआ है। यहां पर आप क्या कर सकते हो, आपके पास ऑप्शन है, एक तो ए मार्करम, उसके बाद एक है शादाब को अगर रखते हो तो फिर इफ्तिखार को आउट करो, अगर इफ्तिखार को रखते हो तो शादाब को आउट करो, ठीक है ना। ऐसा करके यहां पर तीन खिलाड़ी को के साथ आप जा सकते हो, ठीक है ना। जैसे कि बाबर आजम को ले लिया और अब्दुल्ला शफीक को ले लिया या फिर इमामुल हक को ले लिया, ऐसा कर सकते हो। यहां से उठा दिया, उसके बाद ए मार्करम को यहां पे ड्रॉप करके आप क्या कर सकते हो, यहां पर एच रऊफ को ले सकते हो, एच रऊफ को आप लेके जा सकते हो, ठीक है ना। एल विलियम्स को भी ट्राई कर सकते हो। तो ऐसा ये रिस्क रिस्की टीम है। अब देखो सीबीसी का कंटेंडर बताने से पहले कुछ लॉजिक समझ लो। लॉजिक जो है ना भाई, मैं बार बार आप लोगों को बोलता हूं, बहुत सारे लोग मुझे Instagram पे मैसेज करते हैं, क्या करते हैं कि सर Grand League मिस हो गया। <laughs> मिस क्यों हो गया? क्योंकि वहां पर या तो की प्लेयर नहीं था, जो की प्लेयर होता है ना वो की प्लेयर नहीं था, क्योंकि वो अच्छे पॉइंट्स दे दिया, आपने की प्लेयर को रखा ही नहीं। की प्लेयर का मतलब ये है जिसका सिलेक्शन परसेंटेज कम हो, कम लोग लेकर जाते हो और वो अच्छा प्रदर्शन कर दे, तब आप आगे निकल जाते हो, ठीक है ना। या फिर सीबीसी की वजह से आपने चूक कर दिया। तो मैं सीबीसी बताने वाला हूं। और देखो लॉजिक सबसे बड़ा Grand League में क्या है भाई, रिस्क लेना, ये सबसे बड़ा लॉजिक है। आपको संभावना को क्रिएट करना पड़ेगा। जैसे चार टीम बनाते हो ना, अलग अलग संभावनाओं के साथ बनाना, ठीक है ना। स्ट्रक्चर आपका कोई भी हो, मान लो आप एक ही स्ट्रक्चर में बना रहे हो, जैसे कि ये स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर मान लो, या फिर ये स्ट्रक्चर मान लो, इस पे आप बना रहे हो, लेकिन अलग अलग रोटेशन चाहिए भाई, रोटेशन चाहिए। बड़े प्लेयर को ड्रॉप करना सीखो। अगर Grand League क्रैक करना है ना तो बड़े प्लेयर को ड्रॉप करना सीखो। आप जब भी देखोगे ना भाई, आप देख लेना कल के मैच में भी जो विनर बनेगा ना, जो विनर बनेगा देख लेना आप उसने क्या क्या रिस्क लिया है, ठीक है ना। उससे आपको फाइनली पता चलेगा कि Grand League ना रिस्क मांगता है भाई, तो ये चीज समझ लेना आप। चलो अब सीबीसी का कंटेंडर हम देख लेते हैं कौन हो सकता है। तो एक तो Quinton de Kock safe CBC, ठीक है, बाबर आजम को भी सीबीसी ट्राई करना, मोहम्मद रिजवान भी, ये सारे सेफ सीबीसी हैं। उसके बाद एम जेनसन भी मेरे हिसाब से यहाँ पे सेफ सीबीसी है, ठीक है ना। ये चार हो गए। अब देखो रिस्क किस पे ले सकते हो, आर वन डटसन पे, चूंकि मुझे लगता है कि कल बड़ी पारी खेल सकता है, इसका रिकॉर्ड बहुत ही तगड़ा है पाकिस्तान के खिलाफ, ठीक है ना। अब यहाँ पे आर वन डटसन हो गया, आप एम आर करम को भी एक टीम पे ट्राई जरूर से करना, शाहीन अफरीदी को ट्राई कर सकते हो, उसके बाद यहाँ पे जी कोटजी को ट्राई आप कर सकते हो। देखो यहाँ पे के रवाडा है ना, यहाँ पे एल विलियम्स को भी आप ट्राई कर सकते हो। तो ये मतलब मैंने आपको बता दिया सीबीसी का कंटेनर जो आपको बनते हुए दिख सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। अगर पसंद आए तो एक लाइक करके जरूर से जाना और कमेंट सेक्शन में अपना सुझाव जरूर से देना वीडियो आपके लिए कैसी रही। तो चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.